दोस्तों मल्टीटास्किंग का मतलब जानते हैं आप, यानी बहुत सारे काम एक साथ करना। Same multi source of income के बारे में भी आपने सुना होगा, यानी बहुत जगह से भले ही थोड़ी ही सही बट अर्निंग होना। सेम ऐसा ही एक IPO आने वाला है pkh Ventures. दोस्तों इसको भी अगर मल्टीटास्किंग बोलें या multi source of income generator बोलें तो कोई गलत नहीं होगा। दोस्तों इस कंपनी से आप कंस्ट्रक्शन करवा लो, डेवलपमेंट करवा लो, हॉस्पिटैलिटी सर्विस प्रोवाइड करवा लो या मैनेजमेंट सर्विस प्रोवाइड करवा लो, सब ये कर देंगे। तो है ना मल्टीटास्किंग। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल से जुड़ते हैं तो यकीन मानिए आपको अगर यहाँ से कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो फिर कहीं और कुछ देखने की ज़रूरत ही नहीं होती, पूरी डिटेल्स आपको यहीं मिल जाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और अब चलिए आगे बात करते हैं इस IPO की डिटेल्स के बारे में और इसका सब कुछ जान लेंगे, फाइनेंशियल्स भी जान लेंगे, GMP भी जान लेंगे और सारी डिटेल्स यहाँ से आपको पता चल जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करें इस कंपनी की तो ये 2000 में इनकॉर्पोरेट हुई, यानी 23 साल हो चुके हैं इसे। सिविल कंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो वो इसकी सब्सिडरी आर्म गरुणा कंस्ट्रक्शन देखती है। ये KGF वाला गरुणा नहीं, ये वाला गरुणा कंस्ट्रक्शन। अगर कंस्ट्रक्शन का एग्जाम्पल देखना हो तो दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर्स की बिल्डिंग दिखाइए जो अप्रैल 2021 में कंक्लूड हुई है, जिसमें ट्विन टावर हैं दोस्तों और हर एक टावर में 17-17 स्टोरी बिल्डिंग है, यानी 17 मंजिला इमारत दो बिल्डिंगों की इसने बनाई है। अगर फ्यूचर प्रोजेक्ट्स की बात करें तो वो भी कमी नहीं है, चाहे रियल एस्टेट डेवलपमेंट हो अमृतसर में या फूड पार्क हो राजस्थान में, कोल्ड स्टोरेज हो इंदौर में या वेलनेस सेंटर रिजॉर्ट हो महाराष्ट्र में, बहुत सारा काम है इनके पास। हॉस्पिटैलिटी में भी ये hotels, restaurant, QSR, spa etcetera बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करते और ऑपरेट करते आए हैं। दोस्तों सिर्फ मुंबई की बात करें तो ये कंपनी 150 होटल्स को मैनेज कर रही है 2015 से, यानी इनको एक्सपीरियंस भी हो चुका है। अब बात करें दोस्तों IPO की डिटेल्स की तो 30 जून यानी कि कल ये ओपन हो रहा है और 4 जुलाई को दोस्तों ये सब्सक्रिप्शन के लिए क्लोज होगा। अब अगर प्राइस बैंड की बात करें तो ये भी आपको सस्ता नजर आएगा, एक सौ चालीस रुपये लोअर प्राइस बैंड और एक सौ अड़तालीस रुपये अपर प्राइस बैंड रखा गया है। इस IPO का दोस्तों लॉट साइज की अगर बात करें तो आपको 100 शेयर के मल्टीपल में ऑर्डर लगाना होगा, यानी अगर एक लॉट खरीदते हैं तो 100 शेयर मिलेंगे, दो लॉट के लिए सब्सक्राइब करते हैं तो 200 शेयर, और इसके मल्टीपल में आप ये ऑर्डर लगा सकते हैं। अब दोस्तों बात करें टोटल इशू साइज की तो वो थोड़ा छोटा है, तीन सौ उन्यासी करोड़ के आसपास का इशू साइज है, जिसमें 270 करोड़ का फ्रेश इशू है और 109 करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। अब अच्छी बात यह है कि ज़्यादातर फ्रेश इशू है तो जो भी पैसा मिलने वाला है उसको कंपनी अपनी ग्रोथ में लगाएगी, और 109 करोड़ तो ऐसे हैं कि वो कोई और अपने शेयर यानी मैनेजमेंट के शेयर आपको देंगे और आपसे पैसा लेके निकल जाएंगे। तो 270 करोड़ का फ्रेश इशू यानी कि कंपनी काम तो करने वाली है। अब रिटेल शेयर होल्डर्स के लिए कोटा की बात कर लें दोस्तों तो 35% कोटा रिजर्व है, जो कि अच्छी बात है। अगर मैक्सिमम अभी देखें तो 35% कोटा बहुत कम IPO में देखने को दोस्तों मिलता है। अलॉटमेंट की बात करें दोस्तों तो 7 जुलाई को होगा और शेयर की लिस्टिंग की बात करें तो 12 जुलाई को होगी दोस्तों।
अब अगर कंपनी के फाइनेंस फाइनेंशियल्स की भी बात करें दोस्तों, तो ये मत सोचिएगा कि इशू साइज छोटा है तो कंपनी ऐसी ही होगी। दोस्तों कंपनी प्रॉफिटेबल भी है। अगर इनके पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात की जाए तो 2020 में 14 करोड़, 2021 में 30.5 करोड़, 2022 में 40.5 करोड़ और जो 2023 का जो फाइनेंशियल रिजल्ट अभी हालांकि डिस्क्लोज नहीं की है आईपीओ में इन्होंने, लेकिन 31 दिसंबर 2022 तक की जो डेटा अवेलेबल है, जिन जो अपने जो इन्होंने अपने डीआरएचपी में डाला है, उसमें 28.6 करोड़ का प्रॉफिट ऑलरेडी कंपनी कर चुकी है। यानी अगर देखें तो हर साल तरक्की और प्रॉफिट दोनों बढ़ा है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन नौ सौ सैंतालीस करोड़ का है और रिटर्न ऑन कैपिटल और, और आरओसी यानी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 15% यानी कि ज़बरदस्त है। तो दोस्तों सब कुछ बढ़िया नज़र आ रहा है। अब अगर बात करें ग्रे मार्केट प्रीमियम की, जो कि बहुत सारे लोग इसी के लिए वीडियो देख रहे होंगे, तो दोस्तों अभी GMP, अगर GMP की बात करें तो वो थोड़ा ठंडा है। अभी GMP सिर्फ 8 का चल रहा है यानी 5%। अब देखना होगा कि कल जब मार्केट ओपन होगा, और चूंकि इस टाइम पे अगर मार्केट आप देखें तो ऑल टाइम हाई पर है और बहुत बुलिश मार्केट है दोस्तों। तो अब कल जब मार्केट ओपन होगा तो उसके साथ साथ इसके GMP में भी उछाल आ-, आता है और ये भागता है कि नहीं वो देखने वाली बात होगी। तो अगर आप सिर्फ GMP देखकर जो लोग सब्सक्राइब करते हैं तो वो 4 तारीख तक का वेट कर सकते हैं। वैसे इस चैनल पर आपको सारी अपडेट मिल ही जाएगी, तो सब, तो सब्सक्राइब कर लेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। अब लास्ट में सिर्फ इतना करना, अभी तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलते हैं आपसे दूसरे नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching, good day.